My friends, Welcome to the next video on my YouTube channel. Today we will discuss the structure of the tooth. आज की वीडियो में हम ये चीज़ इसका स्टुक्चर क्या होता है? तो हमरे tooth की अजर हम बात करें तो इसमें तीन पार्ट पाए जाते हैं. इसमें तीन पार्ट क्या है? एक रीजन इसका क्राउन है जिसको हम बिल्कुल सफेद जो हमारे दांत का रीजन होता है उसके बाद साइटर रीजन इस तर्ड रीजन इस दा रूट तो जो उपर वाले होता है जो हमारे दांत में सफेद सफेद दिखता है इस वन यह वाइट कलर का होता है इसको एनमल कहते हैं एनमल बिल्कुल सबसे हार्डस्ट बून हमारी बाड़ी में पाई जाती है तो यह सबसे हार्ड होता है उसके बाद दूसरा रीजन और यह वाइट कलर का होता है उ होते हैं और यहां पर खास तरह की protein यह पर पाए जाते हैं उसके बाद next उसके बाद deep region जो है which deep region में हमारा root होता है तो tooth जो है externally tooth cover किया है किसने animal ने और animal के बिल्कुल अंदर कि अगर हम बात करें तो एक खास तरह की बून है, that is known as dentine, सबसे बाहर animal और यह white clear का है, उसके बाद जो बून है, that is known as dentine, और dentine, internally इस dentine ने एक खास तरह का structure रखा हुआ है, उस खास तरह का structure का नाम pulp cavity है, इस pulp cavity के अंदर हमारे blood vessels भी enter करते हैं, और nerves भी enter करते हैं, इस pulp cavity को cover करने के लिए एक layer है, एक layer, उस layer जिसको मैंने यहां दिखाया है, this layer, this layer is known as ordered dog blast, जो human being होते हैं, जब teeth fully grow हो जाते हैं, तो उसके बाद यह जो pulp cavity है, यह block हो जाते हैं, उसके बाद जब यह block होते हैं, तो उसके बाद तो उसके बाद teeth की growth नहीं होती है, और teeth जो है, fully growth होने के बाद रुक जाता हैं, whereas, in case of rabbit, उनकी growth teeth की throughout the life होते हैं, और उसके reason यह है, उनकी pulp cavity जो है, वो open होती है, इसलिए उसमें teeth की growth continuously होती है throughout the life, तो इस teeth में, अगर हम teeth के roots की बाद कर रहे हैं, तो हमारे पास जो teeth होते हैं, incisor, canine, premolar और molars, उनमें roots जो हैं, एक तरह से arranged हैं, बलाak incisors और canines जो हैं, उनमें एक teeth हैं, और जो हमारे पास molars होते हैं, upper molars जो होते हैं, लवर molars में दो roots होते हैं, जो अपर premolars होते हैं, उसमें दो roots होते हैं, और lower premolar जो होते हैं, उनमें एक root होता है, इस चीज़को एक बार में रिपीट करता हूँ, वह यह है कि जो हमरे इस होते हैं incidors और canines में एक, एक रूट होता है और molar also upper molar में एक या五 जा दो दो। europe premolar में दो रूट और lower premolar में एक रूट इस तरह से रूट पाए जाते हैं तो दूसरी बात अगर हम ये क्रें कि जो टित होते हैं मरे यहाँ इनको fully hygienic रखना है यानि दांतों की सफाई एक एहम चीज है क्योंकि हमारे यहां जो दांत पाए जाते हैं यह बकल कैविटी में पाए जाते हैं यहां बकल कैविटी में एक खास तरह का temperature रहता है यहां पर moisture मिलता है और जब हम खाना खाते हैं खाना खाने के बाद कुछ न कुछ poop material हमारे यहां हमारे इन दांतों के बीच में रह जाता है तो इस तरह की मतलब environment में यहां बक्तिरिया ग्रोग कर सकते हैं और बक्तिरिया जब ग्रोग करेंगे तो वह एक acid produce कर सकते हैं और उस acid के वज़ए से जो हमारे teeth हैं उनमें cracks पर सकते हैं और इसी वज़ए से teeth decay हो जाते हैं तुथ чист decay हो जाता है इसलिये तुथ ब्रश करने से क्या होगा आज़ए खाना कमेंगे खाने के बाद जो भीयां अगर हम brush कर लें तो आगम हाने के बाद वह जो चीज हम निकल जाएक तो कोई भी चीज हमारे मोत के हवाले से खास संसेर रहना चाहिए हमें early morning में भी ब्रश करना चाहिए और late night में भी जब हम मतलब खाना खा लें और खाना खाने के बाद फिर ब्रश करना चाहिए ताकि हमारे माउप में कोई भी बेक्टिरिया ग्रो करना सके और हमारे टिस हैं बज जाए इसलिए अपनी इसमें हमें थोड़ा सा खयाल रखना है अपनी health का भी खास खयाल रखना है इसलिए इसमें अगर पसंद आये तो आपने दूस्तों तक इसको शेयर कीजिए थैंक्स